Hello everyone, welcome back to my channel Exam Success Mantra. और आज हम DLS second year unit first की अपनी नेक्स्ट क्लास लेने वाले हैं, जिसमें हम अनुबंधन के बारे में जानेंगे। इसमें क्वेश्चन आपको इस तरह से पूछा गया है, है अनुबंधन के विभिन्न कारकों का वर्णन कीजिए। यानी अनुबंधन के ऐसे कौन से कारक हैं जो उस पर प्रभाव डालते हैं या कौन से तत्व हैं, ठीक है। डीसी के अनुसार डी से डीसी के अनुसार अनुबंधन के निम्न कारक हैं। इसमें सबसे पहले आ जाता है आपका उद्दीपनों की पुनरावृत्ति। मतलब जो उद्दीपन है, उद्दीपन मतलब जिसके प्रति हम क्रिया करने के लिए मजबूर हो जाते हैं, वो क्या उद्दीपन। और उद्दीपन के प्रति जो क्रिया की जाती है उसे कहते हैं अनुक्रिया, ठीक है। दोनों टर्म्स में कंफ्यूज नहीं होना है। तो सबसे पहले उद्दीपनों की पुनरावृत्ति, जब हम एक ही उद्दीपन की बार बार रिपीटेशन करते हैं, बार बार उसको रिपीट करते हैं, तो उसे कहते हैं उद्दीपनों की पुनरावृत्ति। आई बात समझ। उद्दीपनों की पुनरावृत्ति से क्या होता है, उद्दीपनों की पुनरावृत्ति होने पे अनुक्रिया होती है। हम एक उद्दीपन है उसी को बार बार के रिपीट करते रहेंगे, उसी को बार बार प्रस्तुत करते रहेंगे तो सेम अनुक्रिया होगी। सेम अनुक्रिया होने से क्या होता है कि जो अनुक्रिया होती है वो उस उद्दीपन से संबंधित हो जाती है, अनुक्रिया उस उद्दीपन से जुड़ जाती है। जैसे कुत्ते में क्या था, घंटी बजी, घंटी बजना क्या था, उद्दीपन था, और उसके मुँह से मुँह से लार टपकना, तो वो क्या होगी, उस घंटी से क्या होगी, संबंधित हो गई, ठीक है, संबंधित हो जाते तो यह सब सीखे हुए व्यवहार के रूप में दृढ़ हो जाता है। जितने ज़्यादा बार हम रिपीट करते हैं उद्दीपन को, जितनी ज़्यादा बार प्रस्तुत करते हैं, जितनी ज़्यादा बार अनुक्रिया होती है, हमारे व्यवहार में वो उतने ही सुदृढ़ता या दृढ़ता से क्या हो जाता है, फिक्स हो जाते हैं, हम उससे उतनी ही मजबूती के साथ सीख लेते हैं, ठीक है। उदाहरण, घंटी बजाते ही कुत्ते के मुंह में लार का टपकना। स्टार्टिंग में जब पहली बार घंटी बजाई गई थी, कुत्ते ने कोई रिस्पॉन्स नहीं करा। धीरे धीरे क्या हुआ कि उसके प्रति रिस्पॉन्स करने लगे। लास्ट में क्या हुआ कि जब बार बार सेम चीज़ आने लगी, घंटी बजी भोजन आता था, घंटे बजते ही उसके मुंह से क्या आने लगती थी, लार टपकने लगती। मीन्स that क्या हुआ कि उसने उद्दीपन के प्रति उसने क्या करा, जो अनुक्रिया था उससे संबंधित हो गया, उससे वो जुड़ गया, उससे सहसंबंध हो गया उसका, ठीक है। अतः अतः उद्दीपनों की पुनरावृत्ति पर अनुक्रिया तुरंत शुरू हो जाती है। जब हम एक ही उद्दीपन को बार बार रिपीट करते हैं तो कुछ रिपीटेशन के बाद के हमारी अनुक्रिया तुरंत ही शुरू हो जाती है। स्टार्टिंग में कैसे हुआ था, घंटी बजी थी, उसके बाद भोजन दिया गया था, फिर कुत्ते के मुंह में लार टप लार टपकना उसके मुंह में शुरू हुआ था। बट जब हमने ये चीज़ बार बार करी तो शुरू में लास्ट में क्या होने लग गया, घंटी बजते ही उसके मुंह से लार आने लगा, ठीक है। यानी अब अनुक्रिया कैसे होने लगी, यांत्रिक होने, मशीनी होने लगी। जबकि घंट क्या घंटी बजने से उसके मुंह में लार आनी चाहिए थी, नहीं आनी चाहिए थी, लेकिन बार बार सेम उद्दीपन देने से अब क्या हो गया, उसकी क्रिया यांत्रिक हो गई, यानी घंटी बजते ही उसके मुंह में लार आना लग आने लग गया, ठीक है।
ऐसा व्यवहार अधिगम व्यवहार कहलाता है। ऐसा व्यवहार कैसा होता है? अधिगम व्यवहार मतलब जो हमने सीखा है, नेचुरल नहीं है, हमने बाद में इसको सीखा है, तो इसको अधिगम व्यवहार। इस दृष्टि से कुछ भी सीखने के लिए पुनरावृत्ति अति आवश्यक है। इस हिसाब से इस एक्सपेरिमेंट से ये पता चलता है कि अगर हमें कुछ भी सीखना है तो हमें बार बार उसमें रिपीटेशन करना चाहिए। इसीलिए जब भी हम पढ़ने बैठते हैं तो हमेशा कहा जाता है रिवीजन कीजिए। तो रिवीजन करना इसी सिद्धांत पर आधारित है। अगर हम रिवीजन नहीं करेंगे तो हम क्या हो जाएंगे, भूल जाएंगे, और जितना ज़्यादा रिवीजन करेंगे उतना ज़्यादा वो क्या हो जाएगा, सुदृढ़ हो जाएगा, उतना ज़्यादा वो पक्का हो जाएगा। ठीक है, अगला है नियंत्रित वातावरण। कई बार क्या होता है, वातावरण में ऐसे तत्व विद्यमान होते हैं जो किसी न किसी रूप से अधिगम को बाधा पहुंचाते हैं। जैसे हमने कुत्ते को ऊपर एक्सपेरिमेंट कर रहे थे, कुत्ते को हमने क्या सिखाना था, घंटी बजते कि तुम्हें भोजन मिलेगा, है ना, उसके मुंह में लार आने लगेगी। तो अगर माना वातावरण में बहुत शोरगुल होता है ना, कुत्ते के लिए घंटी बजाई जाती बट उसे सुनाई ही नहीं देती, तो क्या वो घंटे के प्रति रिस्पॉन्स करता? तो यही वो कहना चाहता है कि हमारा वातावरण भी नियंत्रित होना चाहिए, है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए कि हम बच्चे को कुछ सिखा रहे हैं तो वहाँ पे बहुत शोरगुल, अगर में टीवी चल रही है, डीजे बज रहा है, तो ऐसा नहीं होना। एक कंट्रोल एटमॉस्फेयर होना चाहिए, उस लायक एटमॉस्फेयर होना चाहिए कि बच्चा सीख पाए। ठीक है, ऐसी स्थिति में उद्दीपक अपना पूरा प्रभाव नहीं छोड़ पाते। अगर नियंत्रित वातावरण नहीं है, उसके अनुकूल वातावरण नहीं है, तो उद्दीपक क्या है, अपना पूरा प्रभाव नहीं छोड़ पा नहीं छोड़ पाते, जैसे घंटे के केस में होता। ठीक है, उद्दीपक तभी अपना पूर्ण प्रभाव डाल पाएंगे जब वातावरण बाधक मुक्त हो, जब वातावरण कैसे हो, उसके अनुकूल हो। जैसे वो घंटी बजा रहे हैं तो वातावरण ऐसा होना चाहिए कि वो घंटी की आवाज़ कुत्ते के कान तक आए। घंटी तो बजी लेकिन इतना शोरगुल था कि कुत्ते के कान तक नहीं आई, तो कुत्ते उसके प्रति रिस्पॉन्स नहीं करेंगे, अनुक्रिया नहीं करेंगे और उनमें कोई भी लर्निंग नहीं होगी। आई बात समझ। तीसरा जो है वो है प्रयासों का वितरण, मतलब वो प्रयास कैसे कर रहे हैं। ठीक है, कई बार प्रयासों के बीच की समय अवधि अनुबंधन को किसी न किसी ढंग से प्रभावित करती है। जैसे एक प्रयास आज कर लिया, एक चार दिन बाद करा, एक छः दिन बाद करा, एक एक महीने बाद करा, तो उस कंडीशन में क्या होती है, हमारी जो लर्निंग है वो नहीं हो पाती है, क्योंकि गैप बहुत ज़्यादा हो गया। ठीक है, तो उसमें जब तो एक बार सीखते हैं फिर से भूल जाते हैं, फिर से सीखते हैं फिर से भूल जाते हैं। सेकेंड कंडीशन क्या हो सकती है, अभी करा फिर दो सेकंड बाद करा, फिर चार सेकंड बाद, फिर दो घंटे बाद, तो ऐसे में भी टाइमिंग बहुत कम है। बार बार होने से क्या हो जाता है, वो उद्दीपन के प्रति उतना सचेत नहीं रहता है, वो बोर होने लग जाता है, उसे उसको ज़रूरत ही नहीं है। अगर भोजन के केस में देखें तो उसे क्या ज़रूरत है एक घंटे बाद फिर से भोजन की, उसे रिस्पॉन्स कब वो ज़्यादा करेगा, जब वो भूखा होगा। मीन्स that कि उसके बीच का टाइम डिसाइड करना चाहिए, एक सही समय अंतराल होना चाहिए। ठीक है।
मनोवैज्ञानिकों के अनुसार प्रयासों के बीच में बहुत कम या बहुत अधिक समय अंतराल अनुबंधन को प्रभावित करते हैं। अगर बहुत कम या बहुत ज़्यादा समय है, समय अंतराल मतलब दो टाइम, दो समय के बीच का जो गैप है है ना, बहुत ज़्यादा है तो उससे भी क्या होता है, जो अधिगम होता है वो प्रभावित होता है, या जो अनुबंधन है वो क्या होता है, प्रभावित होता है। अनुबंधन मतलब किसी क्रिया से जब जोड़ा जाता है, जब अनु, जब अनुक्रिया किसी उद्दीपन से जुड़ जाती है तो उस क्रिया को बोलते हैं अनुबंधन। अनुबंधन क्या होता है मैंने डिटेल से बताया हुआ है लेक्चर में, आप जाके प्लेलिस्ट में चेक करें अगर आपको बार-बार अनुबंधन में समझने में प्रॉब्लम आ रही है तो, ठीक है। अगला आता है व्यक्तिक विभिन्नता। व्यक्ति विभिन्नता मतलब जैसे मैं हूँ, आप हूँ, आपका दोस्त होगा, तो सबके सीखने के तरीके अलग-अलग हैं, है ना। कोई थ्योरेटिकल सीखता है, कोई कैसे, कोई प्रैक्टिकल बेस ज़्यादा सीखता है, कोई जल्दी सीखता है, कोई देर में सीखता है, तो ये सब चीज़ें भी क्या होते हैं, अनुबंधन को प्रभावित करती हैं, ठीक है। अगला आता है व्यक्ति विभिन्नता भी अनुबंधन को क्या करती है, प्रभावित करती है। आप समझ चुके होंगे कैसे। अगला है उद्दीपनों की प्रबलता, कि जो हमारे उद्दीपन है वो कितने प्रबल हैं, है ना। जैसे घंटी बजाएं बट घंटी की आवाज़ इतनी कम थी कि कुत्ते की आवाज़ तक, कुत्ते की कानों तक नहीं गई, या घंटे की आवाज़ इतनी ज़्यादा हो जाए कि कुत्ते उससे सुनने का वो बहरा ही हो जाए, तो ये भी क्या होती है, ये भी क्या होता है, अधिगम को या आपके अनुबंधन को प्रभावित करते हैं। अनुक्रिया तभी होती है जब प्राकृतिक उद्दीपन जिसके साथ साथ के कृत्रिम उद्दीपन चलता है, ठीक है, पर्याप्त रूप से शक्तिशाली या प्रबल हो। जो प्राकृतिक उद्दीपन है जिसके साथ हम कृत्रिम उद्दीपन चला रहे हैं, यानी वो हम कुत्ते को भोजन दे रहे हैं, भोजन के उस के वजह से उसके मुंह में लार आएगी, बट हम उसके साथ क्या दे रहे हैं, कृत्रिम उद्दीपन दे रहे हैं, घंटी। हम घंटी के साथ भी उसको क्या करना चाहते हैं, उसे अनुबंधित कराना चाहते हैं। तो हमारा जो प्राकृतिक उद्दीपन है वो प्रबल होना चाहिए, मतलब भोजन होना चाहिए। हम उसके मुंह में लार तो लाना चाहिए, लेकिन हमारे पास भोजन ही नहीं है, हम कुछ भी रख दे रहे हैं ऐसे, क्या उसके मुंह में लार आई, क्या वो अनुबंधन कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए बोला गया है कि जो प्राकृतिक उद्दीपन है वो स्ट्रॉन्ग होना चाहिए, मीन्स that कुत्ता भूखा होना चाहिए और उसके सामने भोजन होना चाहिए। भोजन की जगह ये नहीं है कि आपने वहाँ पे कूड़ा करकट कुछ और रख दिया और तब चाह रहे हो कि उसके मुंह में ला रहा है, तो ये पॉसिबल नहीं है ना। तो हर केस में यही है, यहाँ पे कुत्ते का एक्सपेरिमेंट किया गया था तो इसलिए मैं बार बार उसी का एग्जाम्पल दे रही हूँ, बट हर केस में ऐसा ही होता है। हमारा जो प्राकृतिक उद्दीपन है वो शक्तिशाली होना चाहिए, तभी जाके वो कृत्रिम उद्दीपन के साथ भी अनुबंधन कर पाएगा, ठीक है। भोजन, जैसे इस केस में भोजन एक क्या है, प्रबल उद्दीपक है। नेक्स्ट, दो उद्दीप, दो उद्दीपनों के बीच में समय संबंध। जो दो उद्दीपन है, जैसे हमने घंटी बजाई और फिर भोजन दिया, तो उसके बीच में क्या टाइमिंग होना चाहिए, समय संबंध क्या होना चाहिए। पैब्लो के प्रयोग में भोजन जो कि कृत्रिम उद्दीपक था और घंटी जो कि आपकी सॉरी, भोजन जो प्राकृतिक उद्दीपक था और घंटी जो कृत्रिम उद्दीपक है, दोनों साथ साथ चले थे, है ना, जिसके कारण कृत्रिम उद्दीपक प्राकृतिक उद्दीपक के समान ही प्रभाव डाल पाया था। जैसे उन्होंने घंटी बजाई तुरंत भोजन दिया, है ना। अगर वो एक घंटे पहले घंटी बजाते और एक घंटे बाद भोजन देते तो क्या वो घंटी के साथ भी अनुक्रिया करते? क्या वो घंटी के कुत्ता था जो वो घंटी के लिए वैसे ही रिस्पॉन्स करता जैसे भोजन के लिए करा था? नहीं करता। कुत्ते को पता था घंटी बजी उसके तुरंत बाद मुझे भोजन मिल रहा, तो वो सोच के उसके मुंह में लार आ रही थी, है ना। तो मीन्स that कि दो जो उद्दीपन हैं जो साथ साथ हमने चलाने हैं, जिसके प्रति हमें कुत्ते से अनुक्रिया करानी है, वो उनके बीच में बहुत ज़्यादा समय अंतराल नहीं होना चाहिए, बहुत ज़्यादा ज़्यादा समय का गैपिंग नहीं होना चाहिए, ठीक है। तभी जाके जो कृत्रिम उद्दीपक हैं वो प्राकृतिक उद्दीपन के समान ही अपना प्रभाव डाल पाएगा। जैसे कि घंटे बजते ही बाद में कुत्ते के मुंह में एकदम से लार आने लगी थी। कृत्रिम उद्दीपक का भी व्यवहार अनुबंधित हो जाता है, जिससे जब उनके बीच में टाइमिंग कम रहती है, सही टाइमिंग होती है, तो कृत्रिम उद्दीपक का भी क्या हो जाता है, अनुबंधन हो जाता है, यानी कि उसके प्रति भी जो कुत्ता था वो रिस्पॉन्स करने लग जाता है। और अगर किसी और पे एक्सपेरिमेंट करेंगे तो वो भी ऐसे ही करेंगे, और रियल लाइफ में भी ये चीज़ें बहुत होती हैं बहुत हद तक, है ना। आप, आप सोच सकते हैं, जब अपने आसपास देखें तो सोच सकते हैं कि ये कहाँ फिट बैठ रहा है। अगला है स्वाभाविक अनुबंधन की विशेषता। स्वाभाविक अनुबंधन की विशेषताएं। स्वाभाविक, स्वाभाविक, सॉरी, स्वाभाविक उद्दीप, उद्दीपकों की विशेषता। स्वाभाविक उद्दीपक की मात्रा में वृद्धि अनुबंधन में सकारात्मक रूप से प्रभाव डालती है। स्वाभाविक उद्दीपक मतलब जो नेचुरली हैं, जो नेचुरल हैं या प्राकृतिक है ना, वैसे उद्दीपक में की मात्रा में अगर वृद्धि होगी तो उसका जो अनुबंधन होगा वो भी सकारात्मक होगा। कैसे? जैसे आप समझ लो कुत्ता बहुत ज़्यादा भूखा है और तब उसके सामने भोजन की मात्रा रखी जाए, उसके सामने अच्छा भोजन रखा जाए, तो उसके मुंह में क्या होगी, लार ज़्यादा आएगी। और उसी समय घंटी बजाई जाए तो ये क्रिया वो जब भी वो बहुत ज़्यादा भूखा होगा तब भी उसके साथ ये क्रिया कराई करी जाए तो वो जल्दी से सीखेगा। लेकिन अगर वहीं स्वाभाविक उद्दीपक क्या है, उतना खास विशेषता मतलब वो ज़्यादा भूखा नहीं है, वो भूखा ही नहीं, तब ये क्रिया की जाए तो वो उतना सकारात्मक इफेक्ट नहीं डालेगा वहाँ पे, ठीक है। आप समझ चुके होंगे तो स्वाभाविक उद्दीपनों की विशेषता के लिए क्या क्या कह रहा है, मतलब रिक्वायरमेंट होनी चाहिए उस चीज़ की। अगला है मानसिक और शारीरिक स्वस्थ या स्वास्थ्य। कोई भी चीज़ सीखने के लिए कोई भी पशु हो, कोई भी व्यक्ति हो, मानसिक और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। जैसे कुत्ता था, अगर वो शारीरिक रूप से बीमार होता तो उसे भोजन की ज़रूरत ही नहीं होती, वो भोजन के लिए अनुक्रिया ही नहीं करता। अगर वो मानसिक या शारीरिक, अगर मानो उसके कान में डिफेक्ट हो तो सुन ही नहीं पाता तो घंटे बजाने का कोई फ़ायदा ही नहीं होता। इसीलिए कहा गया है कि दोनों तरह से मानसिक रूप से और शारीरिक रूप से स्वस्थ होना चाहिए। अनुबंधन के लिए मानसिक तथा शारीरिक स्वास्थ्य का स्वस्थ होना, स्वास्थ्य का स्वस्थ होना आवश्यक है। दोनों तरह से जो चाहे कोई इंसान हो जानवर हो वो स्वस्थ होना चाहिए, तभी जाके ये क्रिया क्या पॉसिबल हो पाएगी। अगला पॉइंट है आपका कृत्रिम उद्दीपनों का सुदृढ़ होना, कि सुदृढ़ सुदृढ़ होना, मतलब जो कृत्रिम उद्दीपन जो हम दे रहे हैं वो भी अच्छे होने चाहिए, वो भी इस लायक होने चाहिए कि अपना इफेक्ट छोड़ पाएँ, ठीक है। कृत्रिम उद्दीपकों के साथ साथ प्राकृतिक उद्दीपकों के साथ साथ कृत्रिम उद्दीपक का भी सम के सॉरी दोबारा समझिए, जो प्राकृतिक उद्दीपक जितने प्रबल होते हैं उतने ही प्रबल क्या होने चाहिए, आपके कृत्रिम उद्दीपक भी होने चाहिए, ठीक है। प्राकृतिक उद्दीपक उद्दीपकों के साथ साथ कृत्रिम उद्दीपकों का भी समान प्रबल होना आवश्यक है, तभी जाके अनुबंधन में दृढ़ता आ पाएगी, तभी जाके अनुबंधन क्या हो पाएगा, ज़्यादा पक्का हो पाएगा, ठीक है। तो यहीं पे लेक्चर कंप्लीट होता है, फिर मिलते हैं अगले किसी लेक्चर में। और तब तक के लिए आपको लेक्चर पसंद आ रहे हैं तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को ज़रूर बताएं इस बारे में, ठीक है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस बारे में जान सकें, उनको भी समझ आए चीज़ें, ठीक है। फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में।